हाय, मैं प्रशांत, आप सभी का अपने YouTube channel Equity2Commodity में स्वागत करता हूं। तो आज मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं कि कैसे आप TREND REVERSAL को आइडेंटिफाई कर सकते हैं यूजिंग heikin ashi candles। और इससे पहले भी हमने heikin ashi candle के ऊपर वीडियो बनाया था और वहाँ पे मैंने आपको बताया था कि heikin ashi candle और नॉर्मल कैंडल में क्या-क्या डिफरेंसेस हैं और अगर आप heikin ashi candle use करें तो क्या-क्या चीज़ आपको ध्यान में रखना होता है और heikin ashi candle का जो बिहेवियर है वो कैसा, उसके बारे में मैंने आपको बताया था। इनफैक्ट आप समझ सकते हैं कि लास्ट वीडियो मैंने आपको heikin ashi candle के बेसिक्स के बारे में जो भी इंफॉर्मेशन जरूरी था वो मैंने आपके साथ शेयर किया था। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो आप आई बटन पर क्लिक करके वो वीडियो देख सकते हैं, नहीं तो उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। तो चलिए चार्ट पे चलते हैं और देखते हैं कैसे हम TREND REVERSAL को आइडेंटिफाई कर सकते हैं यूजिंग heikin ashi candles। तो यहाँ पे अब हम चार्ट पे आ गए और ये देख सकते हैं वेदांता का डेली चार्ट है। तो यहाँ पे दो बेसिक क्वेश्चन रहता है कि हम जो स्टॉक का सिलेक्शन करते हैं वो हमने वेदांता के स्टॉक का ही सिलेक्शन क्यों किया है, वो एक बेसिक क्वेश्चन रहता है और टाइम फ्रेम को लेके बेसिक क्वेश्चन रहता है। तो यहाँ पे हमें इस स्ट्रेटजी के लिए जो स्टॉक का सिलेक्शन करना वैसा स्टॉक सेलेक्ट करना जो कि आपका वोलेटाइल हो, चाहे वो निफ्टी 50 से हो या फिर निफ्टी 50 से बाहर हो। वेदांता रिसेंट टाइम्स में आपको बहुत ज़्यादा वोलेटाइल मिलेगा, इसलिए यहाँ पे हमने वेदांता को पिक किया। आप और भी पिक कर सकते हैं, बीएसई हो गया, सीडीएसएल हो गया, वो पिक कर सकते हैं, या निफ्टी 50 से करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे बजाज फाइनेंस फिनसर्व वो भी बहुत ज़्यादा वोलेटाइल रहता है, उसको आप पिक कर सकते हैं। और यहाँ पे आईटीसी, एसबीआई या फिर रिलायंस या फिर एचडीएफसी बैंक, वैसा स्टॉक्स को पिक नहीं करना जो कि आपको वोलेटाइल कम हो। तो यहाँ पे आपको हाई वोलेटाइल स्टॉक्स को पिक करना सबसे पहला क्राइटेरिया ये है और इसके बेसिस पे आप स्टॉक सिलेक्शन कर सकते हैं और उसमें जो भी स्ट्रेटजी मैं आगे बताऊंगा उसको आपको अप्लाई करना। पहला स्टॉक सिलेक्शन किस क्राइटेरिया पे होगा, क्लियर। दूसरा टाइम फ्रेम, यहाँ पे हम क्या आइडेंटिफाई कर रहे हैं, यहाँ पे हम रिवर्सल आइडेंटिफाई कर रहे हैं। तो यहाँ पे हमें कैंडल का मैच्योरिटी के ऊपर हमें ध्यान देना पड़ेगा। अगर हम यहाँ पे डेली चार्ट से नीचे जाएंगे और यहाँ पे हमने डेली चार्ट का इस्तेमाल किया और सिर्फ और सिर्फ डेली चार्ट पे आपको बने रहना। अगर आप आवरली चार्ट या इससे नीचे चार्ट पे जाओगे तो क्या होगा, वहाँ पे एक्यूरेसी लेवल बहुत कम हो जाएगा, फिर इस स्ट्रेटजी का कोई मतलब रहेगा नहीं। इसलिए यहाँ पे आपको वोलेटाइल स्टॉक्स पिक करना और साथ ही साथ क्या करना है, डेली चार्ट टाइम फ्रेम वाला ही इस्तेमाल करना और कैंडल्स में heikin ashi candle use करना। heikin ashi candle आप कैसे यूज़ कर सकते हैं, यहाँ पे आपको कैंडल्स का साइन दिख रहा होगा, इस पर आपको जाना और यहाँ पे आपको heikin ashi candle select करना और ये हर एक ब्रोकरेज फॉर्म में अवेलेबल है।
और अगर आपका Demat account है तो सही है, तो आपको हर एक ब्रोकरेज फॉर्म में ये मिल जाएगा। जिस भी ब्रोकरेज फॉर्म में आपका Demat account है उसके ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म में लॉगिन करना है और यहाँ पे आपको चार्ट मिल जाएगा। अगर बाई चांस नहीं मिलता है तो आपको क्या करना है, आप Zerodha Upstox के एंजल वन में स्विच कर सकते हैं, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो यहाँ पे अब हम देखते हैं कि हमारा स्ट्रेटजी क्या। उससे पहले मैंने लास्ट वीडियो में आपको क्या बताया था, heikin ashi कैंडल के ऊपर बताया था। और यहाँ पे दो चीज़ आपको फोकस करना रहता है। क्या फोकस करना रहता है? सबसे पहले कैंडल के लेंथ को फोकस करना रहता है, ठीक है। कैंडल का लेंथ कैसा है, अगर लेंथ छोटा हो रहा मतलब बायर्स या फिर सेलर्स का स्ट्रेंथ कम हो रहा। और दूसरा, अगर कैंडल आपका अप ट्रेंड में जा रहा तो यहाँ पे आपको क्या होना चाहिए, open equal to low formation जरूरी है। और नीचे जा रहा है तो मतलब open equal to high formation जरूरी है। जब भी ऐसा ना हो तो आप जो भी प्रीवियस पोजीशन है उसे आप एग्जिट कर सकते हैं। तो इसके ऊपर क्या स्ट्रेटजी फॉर्म करेगा उसके ऊपर भी हम बात करेंगे, लेकिन आज जो यहाँ पे हम स्ट्रेटजी बनाए वो थोड़ा सा अलग है। यहाँ पे आपको स्ट्रेटजी में क्या फाइंड करना, सबसे पहला स्टॉक सिलेक्शन हो गया, टाइम फ्रेम हो गया। अब स्ट्रेटजी क्या है, यहाँ पे सबसे पहला पॉइंट फाइंड करना है कि आपको 10% या फिर इससे ज़्यादा का अपसाइड या डाउनसाइड मूव आपको आइडेंटिफाई करना हाई वोलेटाइल स्टॉक्स में। तो यहाँ पे हम वेदांता के चार्ट पे आ गए और यहाँ पे देख सकते हैं अप्रैल 2021 में वेदांता ने 10% का कंटिन्यूअसली अपसाइड मूव दिखाया है heikin ashi कैंडल पे। अब यहाँ पे देखिए लगभग 10% का अपसाइड मूव दिखा दिया। अब उसके बाद दूसरा चीज हमें क्या आइडेंटिफाई करना, 10% का अपसाइड मूव हमने आइडेंटिफाई कर लिया, यहाँ से यहाँ तक का अपसाइड मूव है। दूसरा चीज जो हमें आइडेंटिफाई करना वो आइडेंटिफाई करना है इनसाइड बार कैंडल या फिर इनसाइड बार पैटर्न बोल सकते हैं, ये हमें आइडेंटिफाई करना। और जब भी 10% मूव के बाद या फिर इससे ज़्यादा मूव के बाद इनसाइड बार कैंडल देखने को मिलेगा, उसके बाद तीसरा पॉइंट, जैसे हमें इनसाइड बार कैंडल देखने को मिला फिर हमें अपोजिट कैंडल फाइंड करना, यानी ग्रीन कैंडल है तो रेड और रेड है तो ग्रीन, यानी अपोजिट कैंडल हमें यहाँ पे फाइंड करना। बस इन्हीं तीन पॉइंट के बेसिस पे आप आसानी से रिवर्सल फाइंड कर सकते हैं यूजिंग heikin ashi कैंडल। और यहाँ पे हम कोई भी इंडिकेटर का इस्तेमाल नहीं करेंगे, सिर्फ कैंडल स्टिक के बेसिस पे आपको बताएंगे कि कैसे आप रिवर्सल फाइंड कर सकते हैं। बस इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। तो यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे हमने पहला क्राइटेरिया को सेटिस्फाई कर लिया। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपका इनसाइड बार पैटर्न का फॉर्मेशन हो गया और यहीं तक ही इसने 10% ज़्यादा का अपसाइड मूव दिखा दिया। नहीं, पहला पॉइंट यहाँ पे सेटिस्फाई हो गया, दूसरा पॉइंट इनसाइड बार कैंडल का भी फॉर्मेशन हो गया, इनसाइड बार पैटर्न का भी फॉर्मेशन हो गया। तीसरा कैंडल, तीसरा पॉइंट क्या है, अपोजिट कैंडल होना चाहिए, यानी यहाँ पे ग्रीन कैंडल है तो रेड कैंडल का फॉर्मेशन दिखना चाहिए, नहीं दिखा है तो यहाँ पे रिवर्सल के लिए हम नहीं जाएंगे। उसके बाद हम और वेट करेंगे और प्राइस ऊपर गया और यहाँ पे भी आपका इनसाइड बार फॉर्मेशन शुरू हो गया है और उसके बाद देख सकते हैं यहाँ पे रेड कैंडल का फॉर्मेशन हुआ है। तो इनसाइड बार के बाद जैसे ही रेड कैंडल का फॉर्मेशन हो, क्या करना, अगर आप इस लेवल, इस लेवल, इस लेवल, इस लेवल या फिर कहीं पे भी बाई किए होंगे इससे पहले, क्या करना, बाई पोजीशंस आपको एग्जिट करना अगर आपने बाई कर रखा है तो। नहीं कर रखा तो इसके बाद हमारा स्ट्रेटजी फॉर्म होगा।
जैसे ही इनसाइड बार के बाद रेड कैंडल फॉर्म हो, उसके बाद जो भी अगला रेड कैंडल फॉर्म होगा, जैसे ही अगला रेड कैंडल ओपन होगा, यहाँ पे क्या करेंगे, ये हमारा बन जाएगा एंट्री पॉइंट। और यहाँ पे उससे पहले अप ट्रेंड था तो रिवर्सल देखने को मिलेगा, that means तो यहाँ पे हम डाउन ट्रेंड के लिए जाएंगे, यानी एंट्री पॉइंट होगा और यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ जाएंगे। और एक और चीज़ ध्यान रखना है कि इसके बेसिस पे हम ऑप्शंस, फ्यूचर्स सब में ट्रेड कर सकते हैं। अगर एफ एन ओ स्टॉक्स है, यहाँ पे आप इंट्राडे ट्रेडिंग नहीं कर सकते क्योंकि यहाँ पे हमने डेली चार्ट लिया। एटलीस्ट अगर आप वीकली एक्सपायरी के बेसिस पे ट्रेड लेते हैं, यानी स्विंग ट्रेडिंग करते हैं तो वो कर सकते हैं, नहीं तो आप लॉन्ग टर्म के लिए अगर आप करते हैं long term to short term trading, तो उसके लिए भी आप यहाँ पे जा सकते हैं, यानी 10 से 20% के अपसाइड मूव के लिए करना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग इस तरह के स्ट्रेटजी के बारे में भी खोजते रहते हैं। तो यहाँ पे क्या करेंगे, ये कैंडल मेरा एंट्री पॉइंट बन जाएगा और यहाँ पे हम सेल करेंगे। और ये वेदांता आपका एफ एन ओ स्टॉक्स है, तो यहाँ पे क्या करेंगे, इससे जस्ट ऊपर 230 का पुट ऑप्शन सेल करेंगे, यानी इस लेवल के आसपास जो भी स्ट्राइक प्राइस होगा उसका पुट ऑप्शन यहाँ पे हम बाई करेंगे। तो ऑप्शंस वाला हो गया, एंट्री हमें इस पॉइंट पे लेना, फ्यूचर्स में भी आप इस पॉइंट पे एंट्री ले सकते हैं। स्टॉप लॉस क्या होगा, जो भी उस अप ट्रेंड का हाईएस्ट पॉइंट होगा उसको यहाँ पे हम as a stop loss use करेंगे, यानी यहाँ पे हमारा एंट्री पॉइंट क्लियर है, स्टॉप लॉस क्लियर है। अब टारगेट प्राइस क्या करेंगे, टारगेट प्राइस के लिए हम वापस से सबको क्लियर कर देते हैं। एंट्री स्टॉप लॉस क्लियर हो गया, टारगेट प्राइस अब यहाँ पे प्राइस आपका नीचे साइड की तरफ गिरा है, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम वापस से देखेंगे कि एटलीस्ट 4 से 5% का ये डाउनफॉल मोमेंटम जरूर दिखा सकता है, नहीं तो क्या होगा, यहाँ पे भी सेम चीज़ हम फाइंड करेंगे। गिरावट के बाद क्या होना चाहिए, इनसाइड बार पैटर्न का फॉर्मेशन होना चाहिए और उसके बाद हमें अपोजिट कैंडल का भी फॉर्मेशन होना चाहिए। तो यहाँ पे ऐसा कहीं पे कुछ नहीं हुआ है, यहाँ पे थोड़ा सा इनसाइड बार बना है, लेकिन अगला कैंडल ही लगभग ये आपका इनसाइड बार को ब्रेक कर दिया, उसके बाद ग्रीन कैंडल फॉर्म हुआ है, तो हमारे लिए कोई मायने नहीं रखेगा। उसके बाद देखिए प्राइस गिरते गया और यहाँ पे ये इनसाइड बार पैटर्न का फॉर्मेशन किया है, इनसाइड बार पैटर्न कंटिन्यू है और यहाँ पे आपका ग्रीन कैंडल का फॉर्मेशन हुआ। यानी जो यहाँ पे हमने सेल पोजीशंस लिया था वो सेल पोजीशंस को यहाँ पे हम एग्जिट करेंगे और यहाँ पे हम प्रॉफिट बुक करेंगे। यानी यहाँ पे मुझे प्रॉफिट कितना मिला, लगभग आपका 10% करीब यहाँ पे मुझे प्रॉफिट भी मिल गया। तो इस तरीके से क्या करेंगे, इस तरीके से ये हमारा क्या बन जाएगा, टारगेट प्राइस बन जाएगा। यानी इस स्ट्रेटजी के बेसिस पे आप टारगेट प्राइस भी फाइंड कर सकते हैं और रिवर्सल के लिए भी जा सकते हैं। देखिए यहाँ पे ऐसा कुछ फॉर्मेशन हुआ है, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे हमें रिवर्सल देखने को मिलेगा और उस रिवर्सल को हम यहाँ पे प्ले करेंगे और उस रिवर्सल को हमने प्ले किया और अच्छा खासा प्रॉफिट बनाया। तो टारगेट आपको ऐसे ही फाइंड करना पड़ेगा, जिस तरीके से हम एंट्री पॉइंट फाइंड करते हैं वैसे ही यहाँ पे हम टारगेट प्राइस फाइंड करेंगे। अगर यहाँ पे ये इनसाइड बार पैटर्न को ब्रेक नहीं करता, ये इसके अंदर ही रहता और यहाँ पे ग्रीन कैंडल का फॉर्मेशन हो जाता, तो यहीं पे हम क्या करते हैं, अपने पोजीशंस को एग्जिट करके यहीं पे हम प्रॉफिट बुक कर लेते हैं। लेकिन यहाँ पे वैसा नहीं हुआ है।
ये कॉन्सेप्ट क्लियर। अब हम यहाँ पे आगे चलते हैं, देखते हैं और भी आगे ऐसा कुछ फॉर्मेशन देखने को हमें मिला है या फिर नहीं मिला है। उसके बाद यहाँ पे आते हैं, यहाँ पे भी देख सकते हैं लगभग ये टेन परसेंट का अपसाइड मूव दिखा दिया। उसके बाद आपका लगभग यहाँ पे देख सकते हैं इनसाइड बार पैटर्न का ही फॉर्मेशन हुआ और इनसाइड बार पैटर्न फॉर्म करने के बाद यहाँ पे रेड कैंडल का फॉर्मेशन हुआ। अब उसके बाद हम क्या करेंगे, सेल साइड की तरफ कब जाएंगे, जब अगला रेड कैंडल ओपन होते ही हम सेल साइड की तरफ जाएंगे। लेकिन अगला जो ओपन हुआ है आपका देख सकते हैं ग्रीन कैंडल ही फॉर्मेशन हुआ है, यानी यहाँ पे हमें रेड कैंडल मिला ही नहीं। अगर हमें इसके बाद रेड कैंडल मिलता है तो हम इसके बेसिस पे सेल साइड की तरफ जरूर जाते हैं। अब देखिए इसके बाद प्राइस आपका और अप साइड की तरफ गया और उसके बाद यहाँ पे आपका इनसाइड बार पैटर्न का फॉर्मेशन इसने नहीं किया है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसके बेसिस पे हम सेल पोजीशंस यहाँ पे नहीं लेंगे, क्योंकि जो पहला क्राइटेरिया दस परसेंट वो तो सेटिस्फाई हो गया, लेकिन दूसरा पॉइंट जो था इनसाइड बार पैटर्न वो सेटिस्फाई नहीं हुआ है। और यहाँ पे दूसरा पॉइंट सेटिस्फाई भी हुआ था, लेकिन हमें एंट्री कहाँ पे लेना था, पहला रेड कैंडल बनते ही दूसरा रेड कैंडल ओपन होते ही हमें एंट्री लेना था, लेकिन दूसरा जो कैंडल ओपन हुआ है वो ग्रीन ओपन हुआ है, इसलिए यहाँ पे हम एंट्री नहीं बनता है। और देखिए यहाँ पे हमने तीनों पॉइंट को सेटिस्फाई करवाया। उसके बाद एक और चीज़ था कि हमें एंट्री पॉइंट फाइंड करना, और जब हमने एंट्री पॉइंट आइडेंटिफाई किया तो उसके बेसिस पे यहाँ पे हमें एक ट्रैप या फिर एक एसएल हिट हो सकता था, उससे यहाँ पे हम बच गए और यहाँ पे हमें इनसाइड बार पैटर्न नहीं बना, उसके बेसिस पे यहाँ पे हमें बचा लिया गया। उसके बाद प्राइस आपका यहाँ पे लगभग दस परसेंट से ज़्यादा का गिरावट दिखाया है। उसके बाद आपका इनसाइड बार पैटर्न का फॉर्मेशन हुआ, दूसरा पॉइंट सेटिस्फाई, तीसरा उसके बाद आपका अपोजिट कैंडल का फॉर्मेशन हुआ, बिल्कुल हुआ है। उसके बाद अगला ग्रीन कैंडल बनते ही हम यहाँ पे क्या करेंगे, बाई साइड की तरफ लेंगे, यानी यहाँ पे हमारा एक वापस से एंट्री बनेगा और ये एंट्री बनेगा बाई साइड की तरफ, एसएल लोएस्ट पॉइंट, ये हमारा एसएल के रूप में काम होगा। अब यहाँ पे हमारा टारगेट प्राइस क्या होगा, अगर हमने यहाँ पे पोजीशंस बना लिया है तो उसके बाद हम वेट करेंगे, क्या होगा, इनसाइड बार पैटर्न का फॉर्मेशन हो, उसके बाद अपोजिट कैंडल फॉर्म हो। तो उसके बाद देख सकते हैं इनसाइड बार पैटर्न का फॉर्मेशन आपको यहाँ पे देखने को मिला है, देख सकते हैं इनसाइड बार पैटर्न है। उसके बाद आपका रेड कैंडल का फॉर्मेशन हुआ, यानी यहाँ पे हम क्या करेंगे, एग्जिट करेंगे और यहाँ पे हम अपना प्रॉफिट बुक कर लेंगे। और उसके बाद चाहो तो यहाँ पे अगला रेड कैंडल ओपन होते ही वापस से हम क्या कर सकते हैं, क्योंकि ये जो हमारा पॉइंट है उसको भी सेटिस्फाई करा, दस परसेंट का अपसाइड मूव दिखाया, बिल्कुल दिखाया। उसके बाद इनसाइड बार बना, उसके बाद रेड कैंडल बना, अगला रेड कैंडल होते ही यहाँ पे हमारा एक पोजीशन तो एग्जिट होगा और दूसरा यहाँ पे हम एक एंट्री भी लेंगे, वो एंट्री हमारा होगा सेल साइड की तरफ, एसएल यहाँ पे हमारा जो हाईएस्ट पॉइंट है वो बनेगा। अब यहाँ पे हमारा टारगेट प्राइस क्या होगा, टारगेट प्राइस नीचे साइड की तरफ हम जा रहे हैं, नीचे साइड की तरफ देखेंगे। अब यहाँ पे देखिए प्राइस आपका नीचे साइड की तरफ गया है, लेकिन इनसाइड बार पैटर्न बना है, इनसाइड बार पैटर्न, हाँ यहाँ पे इनसाइड बार पैटर्न बना है और उसके बाद आपका देख सकते हैं ये इनसाइड बार पैटर्न बना है और उसके बाद आपका ग्रीन कैंडल फॉर्म हुआ, यानी यहाँ पे हम क्या करेंगे, एग्जिट कर लेंगे।
हमने सेल कहाँ पे किया था, इस कैंडल पे सेल किया था। और अगर हम यहाँ पे थोड़ा और आगे उसके अगले कैंडल पे भी सेल करते हैं, या फिर यहाँ पे मान के चल सकते हैं कि हमें प्रॉफिट नहीं, यहाँ पे हम कॉस्ट टू कॉस्ट ही निकले हैं। तो यहाँ पे हमने दो तीन ट्रेड एग्जीक्यूट किया, यहीं पे हम कंटिन्यूसली आगे बढ़ते जा रहे हैं। हमें दो तीन जगहों पे हमें ट्रैप से बचा लिया गया, लेकिन यहाँ पे हमें छोटा सा प्रॉफिट होगा या फिर कॉस्ट टू कॉस्ट जाएंगे, यहाँ पे भी मुझे लॉस नहीं उठाना पड़ेगा। उसके बाद वापस से प्राइस आपका ऊपर गया और दस परसेंट ज़्यादा का अपसाइड मूव दिखाया। और यहाँ पे भी देख सकते हैं परफेक्ट हमारा इनसाइड बार पैटर्न का फॉर्मेशन हुआ, रेड कैंडल। तो यहाँ पे भी हम क्या करेंगे, रेड कैंडल बनते ही यहाँ पे हम रिवर्सल के लिए जाएंगे और यहाँ पे हम अगला कैंडल ओपन होते ही यानी क्लियर कर देते हैं। इस पार्टिकुलर कैंडल का ओपन होते ही रेड कैंडल ओपन हुआ, यहाँ पे हम क्या करेंगे, एंट्री करेंगे और एंट्री करके यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ जाएंगे। एसएल हम यहाँ पे इसको रखेंगे। उसके बाद आपका प्राइस नीचे गिरा और यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे इनसाइड बार पैटर्न का फॉर्मेशन हुआ, ग्रीन कैंडल, यानी यहाँ पे हम एग्जिट करेंगे और यहाँ पे हम प्रॉफिट बुक करके एग्जिट करेंगे। तो देख सकते हैं यहाँ पे हमें क्लियर कट कंटिन्यूसली कई बार हमें रिवर्सल का हिंट मिल रहा है, लेकिन तीनों पॉइंट सेटिस्फाई होने के बाद क्या है तीनों पॉइंट, शॉर्टकट बताता हूँ, दस परसेंट, दूसरा है इनसाइड बार, इसको आपको ध्यान में रखना है, तीसरा है आपका अपोजिट कैंडल। यही तीन कंडीशन को अगर आप सेटिस्फाई करेगा तो यहाँ पे हम एंट्री लेंगे। चौथा पॉइंट एक और कर सकते हैं, एंट्री। एंट्री हमें कब लेना है, पहला अपोजिट कैंडल बनते ही एंट्री लेना है, लेकिन कब एंट्री लेना, अगर अगला कैंडल रेड फॉर्म होता है तो। अगला कैंडल अपोजिट जो भी कैंडल है सेम अपोजिट कैंडल फॉर्म होना चाहिए। यहाँ पे भी हम बोल सकते हैं जो नेक्स्ट कैंडल है वो जो अपोजिट कैंडल का कलर है वही कलर का फॉर्म होना चाहिए। अगर अपोजिट कैंडल ग्रीन बना तो ग्रीन बनना चाहिए, रेड बना है तो रेड बनना चाहिए, तभी हम पोजीशंस लेंगे। अगर अपोजिट कैंडल ग्रीन बना फिर अगला रेड बन गया तो हम एंट्री नहीं लेंगे, और अपोजिट रेड बना अगला ग्रीन बन गया तो हम यहाँ पे एंट्री नहीं लेंगे। कोई कंफ्यूजन नहीं है, बस ये तीन चार पॉइंट आपको ध्यान में रखना और इसके बेसिस पे आप आसानी से रिवर्सल के लिए जा सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम एक तो अपना जो सेल पोजीशन था वो एग्जिट करेंगे, साथ ही साथ ये हमारे कंडीशन को भी सेटिस्फाई कर रहा है, यानी यहाँ पे हम एक बाय पोजीशंस भी एंट्री लेंगे। कब लेंगे, ग्रीन कैंडल, उसके बाद अगला कैंडल भी अपोजिट कैंडल जैसा होना चाहिए, ग्रीन कैंडल होना चाहिए, यानी एक कैंडल ओपन होते ही यहाँ पे हमारा एक एंट्री भी बनेगा। उसके बाद प्राइस ऊपर गया और यहाँ पे ये एक ही रेड कैंडल आपका यहाँ पे लोएस्ट पॉइंट पे आ गया जहाँ पे हम एसएल रखेंगे। तो यानी यहाँ पे हमारा क्या हुआ, यहाँ पे हमारा जो भी एसएल था वो हिट हुआ है। और आपको ये कई कई बार देखने को मिलेगा, कोई भी स्ट्रेटजी हंड्रेड परसेंट प्रूफ नहीं हो सकता है। जो भी स्ट्रेटजी हम बताते हैं उसका एक्यूरेसी आप यहाँ पे सिक्सटी परसेंट टू सेवेंटी परसेंट मान के चल सकते हैं। और यहाँ पे देख सकते हैं दो तीन ट्रेड के बाद यहाँ पे एक मेरा एसएल हिट हुआ है, प्राइस नीचे आया और सिर्फ और सिर्फ मेरा एसएल हिट करके गया। तो यहाँ पे घबराने वाली बात नहीं है, एसएल हिट हुआ, हम वापस से इसको रिकवर करने की कोशिश करेंगे। और उसके बाद आप यहाँ पे करंट प्राइस पे भी आ सकते हैं जहाँ पे अभी ये ट्रेड करा। इससे पहले बहुत सारा आपको पैटर्न देखने को मिल जाएगा। और अभी आप देखिए अभी जो सिचुएशन है करंट सिचुएशन, इसको आप आगे भी फॉलो अप कर सकते हैं। वेदांता में प्राइस आपका यहाँ से नीचे साइड की तरफ गिरा, यानी 10% ज़्यादा का मोमेंटम दिखाया। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं आपका इनसाइड बार पैटर्न का फॉर्मेशन हुआ, उसके बाद आपका ग्रीन कैंडल का फॉर्मेशन हुआ और अगला ग्रीन कैंडल फॉर्म होते ही यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम एंट्री ले सकते थे बाई साइड की तरफ, एसएल जो लोएस्ट पॉइंट है वहाँ पे रखेंगे और यहाँ पे नहीं आया और उसके बाद प्राइस आपका वापस से ऊपर जाना स्टार्ट कर दिया है। तो यहाँ पे हम आइदर दो चार पाँच परसेंट का प्रॉफिट बुक करके एग्जिट कर लेंगे, या नहीं तो सेम सिचुएशन अगर हमें आगे देखने को मिलेगा तो वहाँ पे हम एग्जिट करेंगे। तो उम्मीद करते हैं ये स्ट्रेटजी काफ़ी सिंपल है और आपको यहाँ पे समझ में आ गया होगा। और इससे रिलेटेड कुछ भी डाउट या फिर कंफ्यूजन हो तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।